हाई एड्रीवन चलिए आज के करेंट एफेर्स को स्टार्ट करते हैं आज का फर्स टॉपिक है दो ड्रॉग्स कंच्रोलर जेनरल आफ इंडिया डीजी सी आई अन तुस्टेइ एप्रॉब भारत बायोटेग इंट्रेनेसल कोविट वैक्सीन फॉर रिस्ट्रिक्टिड इमर्जेंसी यूज इन दोज एजड एव इल्टीन यर्स ड्रॉग कंच्रोलर जनरल आफ इंडिया डीजी सी आई ने मंगलवार को अठारा बर्स से अधिक आयू के लोगों में सिमित अपात कालीन उप्योग के लिए भारत बायोटेग के इंट्रेल सेनल कोविट वैक्सीन को मंजूरी दे दी है ठीक है एंड ये है CHAD36SARSCOVSCOVID-19 ठीक है चिम्पैंजी अडिनो वाइरस वेक्टर्ड है चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे Next है In Kerala, the 68th edition of the prestigious Nehru Trophy boat race will be held at Poonamara Lake in Alapooza district Keral में प्रतिस्टित Nehru Trophy नौका दोड का अर्सटफा संसकरंत Alpooja जिले में Poonamara जील में आयोजित किया गया 30 स्नेक बोर्ट्स ने कंपेटीट किया जिस पर 1st PM Nehru जी का साइन किया हुआ था चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं Next है New Prime Minister बने है Britain की कौन है? Liz Truss ठीक है? Liz Truss बनी है New Prime Minister Britain की Liz Truss Britain के नए प्रधान मंत्री की रूप में चुनी गई है इस जीत के परश्चाथ 3rd female PM UK की बनी है और इससे पहले 2 बन चुकी है that is Theresa May and एक बनी है Margaret Thatcher and ये 3rd female है जो की PM बनी है Britain की Next topic है As part of आदर्श ग्राम पंचायत इनिशेटिव भारतौल विलेज इन बरेली दिस्टिक has become the first village in this state to have RO water in every household आदर्श ग्राम पंचायत की पहल के तहत बरेली जिले का भारतौल गाउं राज जी का पहला ऐसा गाउं बन गया जहां हर घर में आरो का पानी है Next topic पे चलते हैं Next है The government has decided to rename Delhi's Rajpat and Central Visitor Lawn stretching from the Rastrapati Bhavan to India Gate as Kartavvipath राजपत was known as Kingsway during the British rule सरकार ने राजपती भवन से इंडिया गेट तक फैले दिल्ली के राजपत और Central Visitor Lawn का नाम बदल कर कर्तब्य पत करने का फैशला किया है British सासन के दोरान राजपत को Kingsway के नाम से जाना जाता था यह है वो रास्ता PM Modi ji Central Visitor को इनगरेट करेंगे 8th of September को 2022 में चलते हैं next topic पे PM Narendra Modi announced the new center-sponsored Pradhan Mantri Schools for Rising India PM Shri Yojna on Monday. Under the scheme, 14,500 schools from across the country will be upgraded as PM Shri Schools. Pradhan Mantri Narendra Modi ने सुंबार को केंद्र प्रयोजित Pradhan Mantri School for Rising India PM Shri Yojna की घोशना की है इस योजना के तहदेश भर के 14,500 स्कूलों को PM Shri के रूप में अपग्रेड किया जाएगा PM Shri का फूल फॉर्म है प्रधान Mantri Schools for Rising India PM Shri Schools New Education Policy 2020 के सारे components को फॉलो करेगा चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे नेक्स्ट है दा इंटरनेशनल डे ओफ चैरिटी इस सेलिबरेटीड एनुवली ओन 5 सेप्तमबर जिस दिन हम लोग टीजर्स डे मनाते हैं उसी दिन इंटरनेशनल डे ओफ चैरिटी मनाया जाता है वस देक्लिएड एन ओफिसिल इवेंट वाइड यूवेंज जेनरल असेम्बली इन 2012 अंतरास्टी चैरिटी दिवस प्रतिवर्स 5 सेप्तमबर को मनाया जाता है और 2012 में सन्युक्त राज्ट महासवा द्वारा एक अधिकारिक कारेकरम घोशित किया गया है इस दिवस को फाउंड किया गया था हंग्रेरियन सिविल ससाइटी इंसिचूट के द्वारा 2011 में इस दिवस को मनाया जाता है मदर टेरेसा की देथ अनिवर्सरी को मार्क करने के लिए चलते हैं नेक्स्ट आपिक पे नेक्स्ट है बिनेश कुमार त्यागी बीके त्यागी टेक्स ओवर एस CMD of Shipping Corporation of India ये हैं बिनेश कुमार त्यागी और इनने Shipping Corporation of India के CMD के रूप में परदभार सम्हाला है Ministry of Ports, Shipping and Waterways की तहत Shipping Corporation of India largest shipping company है और Shipping Corporation of India को found किया गया था 20 of October 1961 को और इसका hit quarter है मुंबई में नेक्स्ट आपिक है 36 गड़ सीएम भुपेश बागेल inaugurated three districts in the state दे आर मुहला, मानपूर, अमवागर, चौकी सारंगर, विलाईगर कैरागर, चुई खादन, गणडई तो ये तीन districts बने हैं 36 गड़ में और 36 गड़ के सीएम कौन है भुपेश बागेल चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे नेक्स्ट है करनाटिका गवर्नमेंट has appointed करनेर स्टार सुधीप as the brand ambassador for its पुन्ने कोटी दात्तु योजना तो पुन्ने कोटी दात्तु योजना कहां की है ? करनाटिका की है और इसके लिए brand ambassador कि से बनाये गया है सुधीप को कैसी योजना है, कैटल को एड़ॉप करने के स्कीम है करनाटक सिरकार ने करनर स्टार सुधीब को अपनी पुन्ने कोटी दातु योजना बवेशी कोद लेने की योजना के लिए ब्रैंड अम्बेसजर न्यूक्त किया है आप लोग कमेंट सिक्षन में बताएं करनाटक के सी एम कौन है चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर नेक्स्ट है डिप्लोमेट संजय कुमार नेक्स्ट डिप्लोमेट संजय कुमार बर्मा वाज अन तुस्टे अपोइंटे अज इंडियास नेक्स्ट हाई कमेशनर टॉ कैनेडा राजनेक संजय कुमार बर्मा को मंगलवार को कैनेडा में भारत का अगला उच्चा युक्त न्युक्त किया गया है नेक्स्ट है आज हम लोग एक ट्रिक के माध्यान से करेंगे भारत में अब तक जितने भी प्रधान मंत्री रह चुके हैं उनके बारे में कौन-कौन से प्रधान मंत्री रहे हैं और उनका क्या कारेकाल रहा है तो ट्रिक है जवाहर भै लाल बहादुर इंद्र बने मुरारी तब चौदरी के चरंचु इंद्र भै राजी विश्व चंद्र नरसिं सहारे अटल देव भै गुजराला अटल तेमन मोहन मोले अब की बार मोधी सरकार तो यहां पे है जवाहर जवाहर से बनेंगे जवाहर लाल नहरु और इनका कारेकाल था 1947 से 1964 तक जवाहर भै लाल बहादुर तो लाल बहादुर से बनेंगे लाल बहादुर सास्त्री और इनका टाइम पेरिए था 1964 से 1966 देन आता है इंद्र तब चौदरी के चरंचु इंद्र भे राजी तो इंद्र से आएगा इंद्रा गांधी और ये बनी है 1966 से 1977 मुरारी से मुरारी जी दिसाई 1977 से 79 चौदरी चरंच से चौदरी चरंच सिंग 1979 से 1980 इंद्र से इंद्रा गांधी और ये हैं 1980 से 1984 राजी से है राजीव गांधी 1984 से 1989 विश्व से है विश्वरनात प्रताप सिंग ये बने हैं 1989 से 1990 चंदर से चंदर सेकर आजाध सारी चंदर सेकर सिंग 1990 से 1991 नर्सिंग से पीवि नर्सिम राव 1991 से 1996 देव से एच सी देवेगोडा 1996-1997 गुज्राला आईके गुज्राल 1997-1998 अडल से अडल बिहारी बाजपै 1998-2004 मन मोहन से मन मोहन सिंग 2004-14 और मोधी से नारेंदर मोधी 2014 से अब तक नारेंदर मोधी ही हमारे इंडिया के पी-एम है तो ये ट्रिक को ये ट्रिक है और इसे आप लोगों को फोर से फाइब डाइम रीड करना है ताकि याद हो जाए अब तक के जितने भी पी-एम रह चुके है उन्हें बनाय गया है तो आप लोग इसको दो-तीन बार रीड करें अच्छे से याद हो जाएगा जवाहर भय लाल बहादूर इंद्र बने मुरारी तब चौधरी के चरंचु इंद्र भय राजी विश्वत चंद्र नरसीं सहारे अटल देव भय गुजराला अटल ते मन मोहन बोले अब की बार मोधी सरकार आज का सेशन आप लोग को पसंद आया हो मिलते हैं नेक्स टुड़े नेक्स टॉपिक के साथ थाइंक यू